कल ब्रॉडर व्यू के अंदर मैंने आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट के बारे में बताया था कि इंडिया ने दस हज़ार के लगभग अपने फ़ौजी जो हैं वो पाकिस्तानी बॉर्डर से फ्री करके तो उन्होंने ऊपर चाइना वाले बॉर्डर पर डिप्लॉय कर दिए हैं। और इस डिप्लॉयमेंट के साथ एक नया पैटर्न हमें नज़र आ रहा है। दो चीज़ें नज़र आ रही हैं। एक तो पैटर्न हमें ये नज़र आ रहा है कि इंडिया की थ्रेट परसेप्शन में तब्दीलियाँ आ रही हैं और पहले जो उनका एक ख़याल था कि pakistan वाले बॉर्डर से ही हमें ख़तरा है और तकरीबन तमाम ही इंडिया ने अपने जो मिलिट्री एसेट्स थे वो पाकिस्तानी बॉर्डर पर डिप्लॉय करके रखे हुए थे, तो वो परसेप्शन हमें थ्रेट परसेप्शन चेंज होती हुई नज़र आ रही है। और दूसरा ये कि एक हमें यहाँ पर कमी भी नज़र आ रही है इंडियन फोर्सेस के अंदर कि उनके पास गालिबन रिक्वायर्ड नंबर्स में फ़ौजी अवेलेबल नहीं है, इसीलिए वो मुख्तलिफ बॉर्डर से फ़ौजी इधर उधर करके तो चाइना के बॉर्डर पर डिप्लॉय कर रहे हैं। शायद उनके पास इनफ तादाद में ह्यूमन रिसोर्सेज नहीं है, इसीलिए वो एक बॉर्डर से उठा के दूसरे बॉर्डर पर वही फ़ौजी डिप्लॉय कर रहे हैं। अच्छा, इसके साथ लेकिन आज ये हुआ है, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि चाइना ने इस हरकत पे इंडिया को वार्न किया है कि ये जो आप दो नंबरियां कर रहे हैं इसको बंद कर दें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपके और हमारे टाइज मज़ीद ख़राब होंगे। इस तरह की जो आप चीज़ें कर रहे हैं हमारे बॉर्डर पर मज़ीद जो आप डिप्लॉयमेंट कर रहे हैं, इससे आपके और हमारे टाइज मज़ीद ख़राब होंगे। हिंदुस्तान टाइम्स ने आज इस पर रिपोर्ट किया है कि China's stern warning to India on deploying more border troops won't ease tensions. China has issued a statement saying that the increase of Indian troops on the borders won't help ease the tensions between the two rival nations. तो उन्होंने ये एक इंडिया को वार्निंग दे दी है कि ये जो हरकतें हैं इससे आपके और हमारे टाइज मज़ीद ख़राब होंगे। लेकिन एक दुनिया का सबसे पुराना think tank है और बहुत बड़ा think tank है, उनकी जो रिपोर्ट्स होती हैं दुनिया भर में जाती हैं, पढ़ी जाती हैं, गौर किया जाता है उनके ऊपर। उसका नाम है RUSI। RUSI यानी कि the Royal United Services Institute. ये एक सौ तिरानवे साल, 193 इयर्स ओल्ड think tank है, दुनिया का सबसे पुराना think tank है। और ये 1831 में जो ड्यूक ऑफ वेलिंगटन थे आ, उन्होंने ये बनाया था इंग्लैंड के अंदर और तब से लेकर ये काम कर रहे हैं। अब ज़रा इमेजिन करिए, 1831 से लेके आज तक ये think tank काम कर रहा है और सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। तो इनकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है और उस रिपोर्ट के अंदर कहा गया है कि अगले पाँच से छः साल के अंदर एक बहुत बड़ी इंडिया और चाइना की जंग होगी, बहुत बड़ी। अच्छा, ये बात वैसे ब्रॉडर व्यू के अंदर मैं तो एक दो साल से वैसे ही करता चला आ रहा हूँ, दो तीन साल हो गए मैं आपको यही चीज़ बता रहा हूँ कि होनी होनी है जंग। इसकी वजह यह है कि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है ना शदीद किस्म का है दोनों मुल्कों के दरमियान, और वो कहते हैं ना आग में तेल डालने वाला फैक्टर ये भी है कि डिस्प्यूटेड ज़मीनें दोनों के दरमियान मौजूद है जिस पे इंडिया बात करने को तैयार नहीं है। अंग्रेज़ों का छोड़ा हुआ गंद है, 1947 से जब ये जा रहे थे अंग्रेज़, जानबूझ के चाइना के इलाके, pakistan के इलाके इंडिया में डाल के गए ताकि ये सारे आपस में लड़ते रहें। और ये जो रीजन है ये ज़्यादातर अपनी तवानाइयाँ जो है वो मिलिट्री मकासद के लिए यूज़ करें, हमसे कम्पीट ना करने पाए। आगे की लॉन्ग टर्म प्लानिंग करके निकले थे यहाँ से। तो ऐसे में चाइना और इंडिया के दरमियान भी ये ladakh और सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश का फड्डा डाल के गए। तो एक तो ये भी इनके दरमियान मौजूद है। तो रूसी जो इंस्टीट्यूट है उनके माहिरीन कह रहे हैं पाँच छः साल के अंदर जंग यानी सर के ऊपर खड़ी हुई है दोनों मुल्कों के दरमियान, और ऐसा होगा ना। इस जंग के अंदर जो कलीदी रोल है, यानी जो कलीदी वो कह रहे हैं ना मेन जो फैक्टर है वो cpec है pakistan का, chinapakistaneconomiccorridor, जो कि फ्लैगशिप प्रोग्राम है चाइना के multi billion dollars project BRI के लिए। BRI की सक्सेस ही चाइना को दुनिया का अगला सुपर पावर बना सकती है। BRI गया तो चाइना के ड्रीम्स भी गए, सीधी सी बात है। BRI कामयाब होगा तो चाइना कामयाब होगा, इतना सा फंडा है बस। मतलब उनका गेम प्लान ये है कि एक पूरा ट्रेड इकोसिस्टम बनना चाहिए यहाँ पे, और सिक्योरिटी का भी इकोसिस्टम बनना चाहिए, और उस इकोसिस्टम के अंदर चाइना का एक सेंट्रल रोल होगा। तो BRI असल में उस इकोसिस्टम बनाने के हवाले से ही आपको नज़र आता है। इसमें ये जो आप रोड्स, पुल और ब्रिजेस और ये सारा रेलवे का निज़ाम देख रहे होते हैं ना, चाइना मुख्तलिफ मुल्कों में बना रहा है, ये तो सिर्फ फिजिकल कनेक्टिविटी है। असल गेम तो इसके बाद शुरू होने वाला है। फिजिकल कनेक्टिविटी के बाद ट्रेड की कनेक्टिविटी, तो डिजिटल कनेक्टिविटी, ये सारा स्टार्ट होगा उसके बाद। और जैसे जैसे वक्त गुजरेगा, मुख्तलिफ इसके मंसूबे जैसे जैसे कंप्लीट होते चले जाएंगे, तो ये सारे BRI के मुल्क मिल के एक आपको इकोसिस्टम बनाते हुए नजर आएंगे, सिक्योरिटी के भी हवाले से, ट्रेड के हवाले से भी। तो cpec उस हवाले से एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है pakistan का जो है। तो वो जो cpec है वो बेसिकली pakistan के Kashmir से गुजरता है, आज़ाद Kashmir से, और ये जो गिलगित का इलाका है यहाँ से गुजरता है। एक नया कॉरिडोर भी सुनने में आ रहा है, वहाँ से निकलेगा जो कि pakistan के आज़ाद Kashmir से गुजरेगा। अब इंडिया कहता है कि ये तो Kashmir तो हमारा है, तो आप कैसे यहाँ से आपने cpec बनाया हुआ है। इंडिया को एतराज़ है इससे, ये काशगर तक जाता है। cpec काशगर का जो इलाका है, जिंजियांग रीजन जो है, चाइना का, वहाँ से ये शुरू होता है और नीचे ग्वादर जो pakistan का पोर्ट है वहाँ तक ये ख़त्म होता है। तो ये ग्वादर को बेसिकली पोर्ट जो है ना, ग्वादर का पोर्ट, उससे जोड़ता है चाइना के काशगर को। और जिंगजियांग का पूरा सूबा जो चाइना का मुस्लिम मेजॉरिटी सूबा है, ज़्यादातर मुसलमान रहते हैं इस सूबे के अंदर, चीनी मुसलमान, तो वो पूरा लिंक्ड है असल में एक पोर्ट के साथ। ये चाइना के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉरिडोर है, तो उस पर फड्डा है। तो इंडिया यहाँ से समझता है कि ladakh से बैठ के और इसको हम काशगर को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं ग्वादर से। तो ये एक थ्रेट इंडिया पोज करता है चाइना के लिए। इस थ्रेट को लेके रूसी इंस्टीट्यूट वाले कहते हैं कि पॉसिबिलिटी बहुत बड़ी है कि यहाँ पर जंग हो। यूरेशियन टाइम्स ने रिपोर्ट किया है कि cpec threatens second India China war in eastern Ladakh. RUSI report says conflict possible by 2025-30। अब देखिए 2024 चल रहा है, 25 अगला साल है 2025, यानी यूं समझे कि सर पे जंग खड़ी हुई है। बिल्कुल जो मेरे रेगुलर viewers हैं उनको याद होगा इस मुद्दे पे मैंने कई मर्तबा बात की हुई है और मैंने आपको यही बताया हुआ है कि कभी भी यहाँ पर दोनों के दरमियान जंग छिड़ सकती है, क्योंकि modi की जो पॉलिसीज़ हैं वो टकराव वाली पॉलिसीज़ हैं, वो मसला बढ़ाने वाली पॉलिसीज़ हैं, हल करने वाली पॉलिसीज़ नहीं है। और modi साहब जो हैं वो जंग की तरफ ही लेकर जा रहे हैं बेसिकली इंडिया को चाइना के साथ जंग की तरफ। और अफसोसनाक बात यह है कि कैपेबिलिटीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी वो जंग की तरफ जा रहे हैं। अब भी मिसरीड कर रहे हैं, उनके जनरल्स जो हैं वो मिसरीड कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर आप ज़रा ये देखिए, इसी रिपोर्ट के अंदर यूरेशियन टाइम्स कहता है कि geopolitical experts have predicted that the threat of a second India China war in the Himalayas is looming large and they expect the conflict to break out any time between 2025 and 30। बिल्कुल सर पे खड़ी हुई है। इसके बाद लेकिन जरा ये इंपॉर्टेंट हिस्सा देखिए, however the former Indian army chief differs in opinion, saying that post Galwan clash in 2020 China is aware that the new India is no pushover and will not risk an escalation before resolving the Taiwan issue. ये सरासर गलत असेसमेंट है, बिल्कुल गलत असेसमेंट है। ये वैसे ही गलत असेसमेंट है जैसे ये समझते थे कि चाइना नहीं आएगा, बहुत बड़ा ट्रेड हो रहा है हमारा उनका, तो वो ट्रेड को रिस्क पे नहीं लगाएंगे। modi ने यही सोच के तो आर्टिकल 370 रिमूव किया था ladakh से, ये इतना बड़ा ट्रेड हो रहा है तो उसको रिस्क पे नहीं लगाएंगे तो ये कभी भी हम हमसे नहीं लड़ेंगे चाइनीज आगे मुस्तकबिल में। लेकिन उसके बाद आप देखिए जब गलवान हुआ तो दौड़े लग गई, दौड़े लग गई लिटरली, इधर से उधर भाग रहे थे कि क्या करें, हड़बड़ाहट में इधर से उधर से फौजें उठा के तो वहाँ पर इन्होंने पचास हज़ार का वहाँ पे नंबर पूरा करके और वहाँ पर डिप्लॉयमेंट कर दी। पहले वहाँ पर इतनी फोर्सेज नहीं लगाते थे ये।
बिल्कुल इसी तरह से इंडियंस मिसरीड कर रहे हैं इसको अभी भी। और वो कह रहे हैं देखिए 2020 में जो हुआ ना उसके बाद तो ये जुर्रत नहीं करेंगे हमसे लड़ने की। भाई क्या हुआ उसमें, क्या हुआ उसमें, क्या हुआ है आर्मी चीफ साहब बताइए तो सही, क्या हुआ है? वो चांटे छूटे मार के उन्होंने आपके बंदों को भगाया वहां से और कब्जा करके बैठ गए उस इलाके के ऊपर, जिसके लिए वो कहते हैं ये हमारा इलाका है। आपने क्या कर लिया उसके बाद? चार साल हो गए, क्या कर लिया, क्या उखाड़ लिया आपने उनका? कुछ भी नहीं किया आपने। आपने तो अपनी वीकनेस शो की है, आपने ये शो किया है कि you are a weak force. आप अपना इलाका जिसको आप अपना इलाका कहते हैं वापस नहीं ले सके चार सालों के अंदर। आपने जाकर सिर्फ बीस पच्चीस राउंड ऑफ टॉक्स किए, सारों के अंदर यही होता है। चाइनीज कहते हैं मजी चले जाएं पीछे, ये हमारा इलाका। क्या होता है इसके आगे? कुछ भी नहीं होता ना। तो गलवान वाले में तो आपकी कमजोरी एक्सपोज हुई है बेसिकली, तो वो तो ज्यादा मोटिवेट करेगा चाइनीज को। ये तो कुछ करते ही नहीं है, बल्कि इनका प्रधानमंत्री इतना कोई डरपोक किस्म का इंसान है कि हमारी एडवांसमेंट को ये कहकर उसने जस्टिफाई कर दिया कि कोई नहीं घुसा। याद करें modi ने क्या कहा था, कोई नहीं घुसा। चाइना ने इतना बड़ा इलाका ले लिया और ये कहते थे कोई नहीं घुसा। लिहाजा बड़ी अलार्मिंग सूरत हाल है इंडिया की। और अगले जो ये जो इलेक्शंस होने वाले हैं इसमें अगर कोई ऐसी गवर्नमेंट नहीं आती, मेरी दुआ है कि कोई सेंसिबल किस्म के लोग आ जाएं वहां पे। अगर यही रिजीम कंटिन्यू रहती है तो एक तो अंदर से तो इंडिया के बहुत बड़ी फॉल्ट लाइन क्रिएट हो चुकी है ऑलरेडी, जिसको सिर्फ तीली लगाने की देर है। हिंदू मुस्लिम डिवीजन और दीगर जो हिंदू सिख डिवीजन इतनी ज़्यादा हो गई है, और उधर नॉर्थ ईस्ट के रीजन्स में और Kashimir के अंदर वो मतलब बिल्कुल आग बबूला है, वहाँ के जो लोग हैं वो भी आ, उनको जो डेमोग्राफी तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। इतनी ज़्यादा modi सरकार ने फॉल्ट लाइन्स इंडिया के अंदर क्रिएट की हुई हैं कि ऐसे में अब जब एक्सटर्नल फ्रंट पे भी दबाव आएगा इंडिया का तो I don't know ये कैसे उसको फेस करेंगे। Because वहाँ से जैसे कि मैं कहता रहता हूँ पीएलए एक नई जंग की तैयारी कर चुका है, वर्चुअल डोमेन्स में वो जंग लड़ेंगे, सारे सारे डोमेन्स के अंदर लड़ेंगे और यहाँ पर वो मशीनें सॉफ्टवेयर ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, उनकी ह्यूमन सोल्जर्स की जो इन्वॉल्वमेंट होगी जंग में कम होगी। यहाँ पर इंडिया की ह्यूमन सोल्जर्स लड़ रहे होंगे, इंसान मशीनों के साथ किस तरह से लड़ रहा होगा ये भी देखना पड़ेगा वहाँ पे। एक बहुत बड़ा ख़तरा लिहाजा Experts मानते हैं and I totally agree with them, India के सर पे खड़ा हुआ है, लेकिन इंडिया प्रिपेयर्ड नहीं है इसके हवाले से, नहीं है prepared. Let me make it very clear again, नहीं है प्रिपेयर्ड। वो जिस डोमेन में तैयारी पीएलए कर रहा है ये उससे बिल्कुल नावाकिफ है, इनको कुछ नहीं पता कि वहाँ से क्या आएगा। अगर पच्चीस तीस में वो लड़ाई छेड़ेंगे ना तो ये बिल्कुल वैसे ही ऑफ गार्ड होंगे जैसे ये दो हज़ार बीस के अंदर थे गलवान के अंदर।